नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका all Oneday and other exam channel पे। तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती से संबंधित न्यूज़, जिसमें हम बताएँगे कि अभी कुछ अभ्यर्थी जो पास हुए हैं अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में, उनमें से कुछ अभी तक फेल किया जा रहा है और जो फेल हैं उनमें से कुछ अभी तक पास करके ज्वाइनिंग लेटर दिया जा रहा है, ठीक है। और साथ ही साथ बताएँगे अगर आपने मूल्यांकन नहीं कराया अपनी कॉपियों का, उसका मूल्यांकन भी कराया जाएगा, वो भी फ्री में। तो आइए हम लोग सारी न्यूज़ आपको दिखाते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक करिएगा, ना पसंद आए डिसलाइक करिएगा, साथ ही साथ अपने दोस्तों भी जरूर शेयर करिएगा।
लाल बटन को दबाएँ और सब्सक्राइब करें हमारे इस यूट्यूब चैनल को और इस बगल वाली घंटी को बजा दीजिए और हमारे चैनल से आप जुड़े रहिए और लगातार नए नए लेटेस्ट वीडियो पाते।
जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसमें लिखा गया जो शिक्षक भर्ती की सभी अभ्यर्थी हैं उनका मूल्यांकन भी अब किया जाएगा, ठीक है। उसके लिए आपको मौका दिया जाएगा। कब से कब तक मूल्यांकन है मैं आपको डेट दिखा देता हूँ। साथ ही साथ आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा गया है जो परिणाम में पास हैं लेकिन स्क्रूटनी में फेल हैं, वो तिरपन अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनकी नौकरी भी जा सकती है अब, ठीक है। और इसमें इक्यावन अभ्यर्थी ऐसे हैं जो फेल थे उन्हें पास किया जा गया है, अब उनकी नियुक्ति पत्र भी देने वाले हैं, ठीक है। अब आपको मैं न्यूज़ पढ़ के बता देता हूँ, उसके बाद मैं इसको संक्षेप में भी बता दूंगा, क्योंकि जो अड़सठ हज़ार पाँच शिक्षक भर्ती हुई है उसमें से तकरीबन जो है इक्यावन अभ्यर्थी ऐसे हैं जो फेल थे उन्हें पास कर दिया गया है, और तिरपन अभ्यर्थी ऐसे हैं जो पास हैं उन्हें फेल कर, कर, करने की योजना बनाई जा रही है, ठीक है। साथ ही साथ इसमें कुछ और न्यूज़ था जो था इसमें कि आप देखिए, जैसे कि इसमें लिखा है कि जो उत्तर पुस्तिका के मूल्यांकन के लिए है उसमें से 11 से 20 अक्टूबर के बीच आवेदन कर सकेंगे, ठीक है। यानी कि आपको 11 तारीख से लेकर 20 तारीख तक इसका मूल्यांकन करने के लिए आप आवेदन कर पाएंगे, जो एकदम से निःशुल्क किया जाएगा, ठीक है। ये सरकार द्वारा निःशुल्क होगा। अगर आपको लग रहा है तो आप मूल्यांकन के लिए आवेदन कर सकते हैं ग्यारह से बीस अक्टूबर, ये आपके लिए डेट महत्वपूर्ण है। ग्यारह से बीस अक्टूबर तक आवेदन कर सकते हैं आप, ठीक है। आगे इसमें लिखते हैं पूरा पूरा मूल्यांकन के लिए परिणाम में अभ्यर्थी की जो मेरिट है अगर उसमें आते हैं तो उनको सहायक अध्यापक पद पर नौकरी दी जाएगी, ठीक है। अगर आप उसमें आते हैं तो आपकी नौकरी पक्की है, आपको नौकरी मिलेगी, ठीक है। इसमें से आप देखिए जो न्यूज़ में बता रहा था इसमें वही है कि जो अभी जो तिरपन ऐसे अभ्यर्थी हैं जो सफल बताए गए हैं, ठीक है, अब इनको नियुक्ति दिया जाएगा। और स्क्रूटनी में फेल हुए हैं, उसके बाद आप देखिए इसमें लिखा है उत्तर पुस्तिका के मूल्यांकन परिणाम के आधार पर इनका भविष्य तय होगा। ये जो फेल हैं उनके लिए बताया जा रहा है कि जो तिरपन अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनका नियुक्ति पत्र मिल चुका है, लेकिन अब इनके बारे में सरकार को तय करना है कि अब इन्हें करना क्या है। वहीं आपको मैं बता दूं ना कि कुछ अभ्यर्थी इक्यावन अभ्यर्थी ऐसे हैं जो पास हैं अब उनको फेल कर दिया गया तो उनकी भी नियुक्ति अब पक्की है, ठीक है। आप यहाँ से देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा गया है कि स्क्रूटनी में इक्यावन ऐसे अभ्यर्थी मेरिट में आ रहे हैं जिन्हें फेल बताया गया था, लेकिन अब उन्हें पास करके उनको भी नियुक्ति पत्र दिया जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये आप सबके लिए खुशी की बात होगी अगर जो अभ्यर्थी पास होते हैं, जो फेल होते हैं उनके लिए तो थोड़ा सा दिक्कत भरी खबर है, लेकिन अब देखिए होता क्या है, अब सरकार जैसा फैसला लेती है। और आप 11 से लेके जो 15 अक्टूबर 20 है, 20 अक्टूबर तक का, ठीक है, इसके लिए आप आवेदन जरूर कर लें। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। वीडियो पसंद है लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।